नमस्कार, अब हम लोग ईएनटी के टॉपिक में Nasal polypi के चैप्टर में ANTROCHOANAL POLYP के बारे में डिस्कस करेंगे। ANTROCHOANAL POLYPS होते क्या हैं, ये कहाँ पर अराइज करते हैं, इसके बारे में मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया है कि ये मैक्सिलरी एंट्रम के म्यूकोसा से अराइज करते हैं, उसके आसपास के ऑस्टियम से, और ये ग्रो करते हैं कोएना में और नेजल कैविटी में। तो आपको समझना होगा कि यहाँ पर इसकी जो ओरिजिन होती है वो कहाँ पर है, मैक्सिलरी एंट्रम के म्यूकोसा से होती है। और जैसा कि नाम है एंट्रल, कोएनल और नेजल, ये इतने सारे पार्ट्स में इसकी, इसके पार्ट होते हैं इतने सारे जगहों पर। तो यहाँ पर ये थिन स्टॉक के रूप में दिखता है, यहाँ पर ये राउंड और ग्लोबुलर फॉर्म में दिखता है, नेजल में ये फ्लैट दिखता है साइड टू साइड। यहाँ पर मैक्सिलरी, अ, जो साइनस होती है उस या मैक्सिलरी एंट्रम के आसपास के हिस्से में आप यहाँ पर देखें, ये होता है मैक्सिलरी साइनस के आसपास का जो वैकेंट स्पेस है। और आप देख सकते हैं कि उसी के पीछे यहाँ पर कोएना होता है। कोएना यहाँ पर इंफीरियर जो टर्मिनेट के आसपास का हिस्सा होता है उसके पीछे ये कोएना पाया जाता है। तो ये सबसे पीछे की ओर होता है, इंफीरियर टर्मिनेट के पीछे का हिस्सा है कोएना। और यहाँ पर आप, अ, देखेंगे जो नेजल है वो तीन ये पार्ट होते हैं। तो आप, अ, इसे सीधे तौर पर समझ लें कि ये मैक्सिलरी एंट्रम से निकल करके कोएना और नेजल कैविटी में ग्रो करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे ये मैक्सिलरी साइनस से निकलता है। मैक्सिलरी, अ, साइनस से निकल करके ये कोएना का पार्ट है, यहाँ पर कोएना का पार्ट है और ये, अ, नेजल कैविटी का हिस्सा है। तो इसी रीजन में ये ग्रो कर रहा है। तो आप यहाँ पर जो मैंने अभी आपको बताया कि ये नेजल कैविटी, अ, के पार्ट से लेकर के यहाँ पर कोएनल पार्ट जो कि आप यहाँ पीछे की ओर देख रहे हैं, ये इंफीरियर टर्मिनेट के, अ, पीछे का हिस्सा कोएना कहलाता है। तो यहाँ पर ये ग्रो करता है। तो आप यहाँ पर यह एंट्रम का हिस्सा, यह है नेजल पार्ट और यह है कोएना। तो यहाँ एंट्रम, नेजल और कोएना के पार्ट्स के बीच में डेवलप हो रहा है, तो इसीलिए इसके तीन पार्ट कहे जाते हैं। एंट्रल जो कि थिन स्टॉक के रूप में नजर आ रहा है, यहाँ पर देखें पीछे की ओर ये काफी ग्लोबुलर नजर आता है, और नेजल पार्ट में फ्लैट दिखता है, साइड टू साइड ये फ्लैट दिखता है। तो इसी आधार पर हमने जो इमेज में डिस्कस किया वही इसके तीन पार्ट्स हैं, एंट्रल पार्ट, कोएनल यानी पीछे वाला पार्ट और नेजल पार्ट। तो इस तरीके से नजर आता है। एंट्रम में थिन स्टॉक के रूप में देखा जाता है। ये हमने देखा। एशियोलॉजी की बात करें तो जहां आ, हमने बायलैटरल एथमॉइडल पॉलिपाई के बारे में बहुत सारे एशियोलॉजिकल रीज़न हमने डिस्कस किए। इसकी एशियोलॉजी अननोन है मैक्सिमम मामलों में। तो आप देखें यहाँ पर इसकी एशियोलॉजी अननोन है। यहाँ पर ऐसा माना गया है कि साइनस में कोई इन्फेक्शन हो, नेज़ल एलर्जी इसका कारण हो सकती है। यहाँ पर आप देखेंगे ये आमतौर पर सिंगल होता है, आप देखें सिंगल है ANTROCHOANAL POLYP, और ये थोड़ा सा और नीचे के पार्ट में मैक्सिलरी साइनस के आसपास के हिस्से से डेवलप होता है। और जब ये बड़ा हो जाए तो ये सॉफ्ट पैलेट के पार्ट तक ये एक्सटेंड कर सकता है। कि इसके साथ आप देख रहे हैं इसका ग्रोथ पीछे की ओर ज़्यादा बड़ा होता हुआ जा रहा है और ये यूजुअली सिंगल होता है, सिंगल पॉलिप इसमें पाया जाता है। एशियोलॉजी की बात करें तो उसको समझने से पहले यहाँ पर एक और व्यू देख लेते हैं कैसा ये ANTROCHOANAL POLYP दिखेगा। तो एशियोलॉजी की बात करते हैं तो इसकी एशियोलॉजी अननोन है। मैक्सिमम मामलों में एलर्जी को इसका कारण माना गया है। इसके साथ साथ साइनस इन्फेक्शन होने पर इस तरीके के पॉलिप्स डेवलप होते हैं। जहां पर हमने देखा था एथमॉइडल बायलैटरल एथमॉइडल पॉलिप्स के बारे में कहा था कि वो एडल्ट्स में होता है, ये चिल्ड्रंस और यंग एडल्ट्स में होता है। तो आप देखेंगे कि ANTROCHOANAL POLYPI 40 years से पहले पहले ये ज़्यादा कॉमन है, जबकि एथमॉइडल पॉलिपाई के बारे में जो हमने कहा था तो वो 30 टू 60 इयर्स के केस में था। तो इसलिए कहा जाता है ये चिल्ड्रन और यंग एडल्ट्स में है, वो एडल्ट्स में ज़्यादा कॉमन है एथमॉइडल पॉलिपाई। ये चिल्ड्रन और यंग एडल्ट्स में ज़्यादा कॉमन है। ये सिंगल होता है और यूनिलैटरल होता है, जबकि उसके बारे में जब हम कह रहे थे तो बायलैटरल था और मल्टीपल था। सिम्टम्स की बात करें, चूंकि यूनिलैटरल है तो यूनिलैटरल नेजल ऑब्स्ट्रक्शन होगा, ऑब्स्ट्रक्शन होगा और ये बायलैटरली भी ऑब्स्ट्रक्शन कर सकता है अगर पॉलिप ग्रो करके, जैसा कि मैंने अभी दिखाया था इमेज में, ये पीछे की ओर सॉफ्ट पैलेट तक पहुंच जाए तो जब नेजोफैरिंक्स तक पहुंच जाता तब बायलैटरल ऑब्स्ट्रक्शन होता, वरना नेजल है, नाक में है तो यूनिलैटरल ऑब्स्ट्रक्शन ही इसमें होगा। इसकी वजह से चूंकि ये पीछे तक जा रहा है ग्रो करके, तो इसलिए वॉइस थिक हो जाती है और डल हो जाती है हाइपोनेजलिटी की वजह से। नजल डिस्चार्ज होगा, मोस्टली ये म्यूकॉइड डिस्चार्ज इसके साथ प्रेजेंटेशन होता है। यहाँ पर साइन की बात करें तो एंटीरियर राइनोस्कोपी में आपको बहुत ज़्यादा तो नहीं देखने को मिलेगा, केवल डिस्चार्ज देखने को मिलता है। तो इसमें स्मूथ ग्रेइश मास दिखता है जिसका नेजल डिस्चार्ज ज़्यादा प्रोमिनेंट यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये सॉफ्ट पॉलिप्स हैं जो कि मूव किए जा सकते हैं up and down. Large polyp protrude कर सकता है नॉस्ट्रल से और इसमें पिंक कंजस्टेड लुक होता है एक्सपोज्ड पार्ट पर। जबकि पोस्टीरियर राइनोस्कोपी में मैंने बताया था धीरे धीरे जब बढ़ करके पीछे की ओर जब काफ़ी बड़ा हो जाता है तो ग्लोबुलर मास के रूप में ये नजर आता है, जो कि पूरे के पूरे कोयना को फिल कर देता है, पीछे के हिस्से को फिल कर देता है, नेजोफेरिंग्स के पार्ट को फिल कर देता है। ये सॉफ्ट पैलेट के पीछे तक हैंग कर सकता है, जिसको मैंने इमेज में अभी दिखाया था, और ये प्रेजेंट कर सकता है ओरोफेरिंग्स में। तो ये बात हम लोगों ने इमेज में देखा था। यहाँ पर देखें ये कैसा दिखेगा, तो एंटीरियर राइनोस्कोपी में आप देखेंगे ये पेडेंकुलेटेड मास है, काफ़ी पीछे की ओर होता है। और पोस्टीरियर राइनोस्कोपी में आप देखेंगे ये नेजल सेप्टम ये पीछे के हिस्से से जब हम देखते हैं तो उस समय यहाँ पर कोयना से ये लटकता हुआ नजर आता है। तो आप यहाँ पर सॉफ्ट पैलेट तक इसका एक्सटेंशन होता है। तो पोस्टीरियर राइनोस्कोपी एक तो एंटीरियरली हम देखने की कोशिश करते हैं, जब पोस्टीरियरली देखते हैं तो उसको हम अगले इमेज में ज़्यादा बेहतर तरीके से देख पाएंगे। ये देखें आप यहाँ पर यहाँ पर जो पीछे के हिस्से में यहाँ पर देखें कोयना के पार्ट्स में यहाँ पर ये पॉलिप्स डेवलप होते हैं और इनके ग्रोथ को पोस्टीरियर राइनोस्कोपी में देखा जा सकता है। पीछे के हिस्से से जब हम देखते हैं तो एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर के साथ साथ पिछले भाग में कैसा डेवलप होगा उन सारी चीज़ों को हम देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसके प्रेजेंटेशन की। तो एक बार फिर से आप यहाँ पर देखें ANTROCHOANAL POLYPS कैसे हैंग कर रहा है ओरोफेरिंग्स से, behind the soft palate, soft palate के पीछे के हिस्से में हैंग करता हुआ दिखता है और पॉलिप को रिमूव करने के बाद कुछ इतना बड़ा पॉलिप दिख रहा है। तो आप ये देख सकते हैं। इसको जानने के लिए कि इसका एक्सटेंशन रियल में कहाँ तक है, तो इसके लिए एक्सरे ऑफ पैरानेजल साइनसिस कराई जा सकती है। हालांकि ये बहुत बेहतर तरीका नहीं हो सकता है, यहाँ पर सीटी स्कैन ज़्यादा बेहतर तरीका हो सकता है। CT scan of paranasal sinuses ज़्यादा बेहतर टेक्निक है। एक्सरे से बहुत अच्छी जानकारी नहीं मिल पाती है। यहाँ पर हम एक्सरे में देखेंगे ओपेसिटी जो कि इन्वॉल्व एंट्रम की होगी। एक्सरे का लेटरल व्यू देखने पर सॉफ्ट टिश्यू नेजोफेरिंग्स इसमें जिसमें ग्लोबुलर स्वेलिंग देखने को मिलता है पोस्ट नेजल स्पेस में। ट्रीटमेंट की बात करें तो हम क्या करेंगे, हम रिमूव करेंगे बाय एवल्जन, चाहे वो नेजल रूट से हो चाहे ओरल रूट से हो। और अगर ये हो रहा है दोबारा तो कॉल्डवेल ल्यूक ऑपरेशन करते हैं ताकि हम पॉलिप को कंप्लीटली उस साइड से, उसकी ओरिजिन के साइड से रिमूव करें। और यहाँ पर कॉल्डवेल ल्यूक ऑपरेशन में हम पॉलिप को तो रिमूव करते ही हैं, उस मैक्सिलरी साइनस के आसपास के रीजन को भी रिमूव कर देते, उसे भी एक्सरसाइज कर देते हैं ताकि इसके रिकरेंस के चांसेस फर्दर ना रहें। इसमें एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी भी की जा सकती है। तो एक बार हम देखने की कोशिश करेंगे कैसे यहाँ पर Caldwell Luc operation Caldwell Luc operation कैसे किया जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर मैक्सिलरी साइनस से हम इसको अप्रोच करते हैं। तो यहाँ पर एक साइट ऑफ विंडो आप यहाँ पर देख रहे हैं, इससे हम एंटीरियर मैक्सिलरी साइनस को अप्रोच करते हैं और आसपास के हिस्से को हम एक्सरसाइज करके हटा देते हैं जहां से ट्यूमर के ग्रोथ होने की कंडीशंस पॉसिबल हो सकती है। डिफरेंशियल डायग्नोसिस की बात करें तो यहां पर bleb of mucus, hypertrophied middle turbinate से इसको डिफरेंशिएट करना चाहिए, क्योंकि यहां पर आप देखेंगे हाइपरट्रॉफिड मिडल टर्बिनेट अगर है तो ये पिंक अपीयरेंस के साथ होगी और यहां पर प्रोब की टेस्टिंग में ये हार्ड फील होगा, तो इसलिए आप इसको पॉलिप से अलग करके समझ सकते हैं। एंजियोफाइब्रोमा अगर होगा तो वो भी लगभग ऐसा हो सकता है इसी प्रेजेंटेशन के साथ, लेकिन एंजियोफाइब्रोमा में आप देखेंगे रिकरेंट एपिस्टैक्सिस की प्रेजेंटेशन होती है, ये फर्म होता है कंसिस्टेंसी में, लेकिन अगर पॉलिप होगा तो आसानी से ब्लीड नहीं करेगा, लेकिन एंजियोफाइब्रोमा है तो आसानी से ब्लीड करेगा। ये हार्ड तो होगा, फर्म होगा, लेकिन ब्लीड ब्लीड करता है प्रोबिंग के दौरान। दूसरे नियोप्लाज्म से भी इसको डिफरेंशिएट करना जरूरी है। तो आप देखेंगे कि ये फ्लैशी पिंक अपीयरेंस जो नियोप्लाज्म होते हैं वो दिखाते हैं, और नियोप्लाज्म में फ्लैशी पिंक अपीयरेंस होगा, फ्रायबल नेचर के होंगे और ये ब्लीड करने की टेंडेंसी इनमें ज़्यादा होगी, जबकि पॉलिप्स में ये टेंडेंसी कम देखी जाती है। तो ये पॉइंट है। चलिए डिस्कस करते हैं, डिफरेंस को समझने की कोशिश करते हैं ANTROCHOANAL और एथमॉइडल POLYP के बारे में। तो यहां पर आप देखेंगे कि ANTROCHOANAL POLYP बच्चों में ज्यादा कॉमन होता है, इन्फेक्शन की वजह से होता है, अकेला पॉलिप होता है, यूनिलैटरल होता है, मैक्सिलरी साइनस इसका ओरिजिनल साइट होता है, ये बैकवर्ड पीछे की ओर कोयना में ग्रो करता है, शेप ट्राइलोब्ड होता ऊपर की ओर, मैंने आपको बताया था स्टॉक के रूप में नजर आता है। एथमॉइडल साइनस एडल्ट्स में होता है, एलर्जी और बाकी सारे बहुत सारे फैक्टर्स हम लोगों ने इसके एशियोलॉजिकल फैक्टर्स हमने देखे। ये मल्टीपल होते हैं, बायलैटरल होते हैं, ये एथमॉइडल साइनस से अराइज करता है, ये बात हमने इमेज में दिखाया था। ये अनसिनेट प्रोसेस मिडल टर्बिनेट से, मिडल मिएटस से ये अराइज कर सकते हैं। ये एंटीरियरली ग्रो करते हैं जबकि ये पीछे की ओर ग्रो करते हैं। तो ये एंटीरियरली ग्रो करता है और ये नैरिस में प्रेजेंट करता है। ये स्मॉल होता है, ग्रेप लाइक मास के साथ इसकी प्रेजेंटेशन होती है। तो इस तरीके से हम लोगों ने इसके बीच में अंतर देखा। याद रखें, ANTROCHOANAL POLYP ट्राई लोब्ड शेप के होंगे, इनमें रिकरेंस अनकॉमन होता है अगर इसको बेहतर तरीके से निकाल दिया जाए। ट्रीटमेंट के प्रोसीजर होते हैं polypectomy, polypectomy, endoscopic removal, Caldwell Luc operation जिसका मैंने प्रोसीजर बताया था। मैक्सिलरी साइनस तक हम पहुंचने का प्रयास करते हैं, अभी मैंने इमेज में दिखाया था। एथमॉइडल पॉलिप के मामले में हम देखते हैं कि ये स्मॉल ग्रेप लाइक मास था जिसमें रिकरेंस कॉमन था। ट्रीटमेंट के प्रोसीजर में हम लोगों ने वही सारी चीजें बात किया था, लेकिन पॉलिप-, पॉलिपेक्टोमी, एंडोस्कोपिक सर्जरी और एथमॉइडेक्टोमी करना पड़ता है। तो इनके बीच में एक डिफरेंस है, दोनों के अपने अपने कंडीशंस हैं, दोनों की अपनी अपनी प्रेजेंटेशन है।